हाय एवरीवन, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे welcome है। आज की इस इंपॉर्टेंट क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं ugc net Urdu से रिलेटेड कुछ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, उनके answers. अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अगर आप हमारे Telegram channel को ज्वाइन करना चाहते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे Telegram channel का लिंक मिल जाएगा, वहां से सीधे आप हमारे Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं और अपने एग्जाम की एक अच्छी प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इंपॉर्टेंट क्लास। आज की इस क्लास का हमारा पहला क्वेश्चन है, ज़ैल में से किसने मुहज़्ज़ब होने के लिए अपनी रिवायात की पासदारी को ज़रूरी तसव्वुर किया है? ऑप्शन जो आपके पास में दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है T S Eliot, I A Richards, अरस्तु हैं, लॉन जाइल्स। आप मुझे बताएंगे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा। तो मैं आपको बता देता हूं, इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा पहला, यानी टी एस एलियट। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए, इस सवाल में पूछा गया है आपसे, तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन की दूसरी कुल हिंद कॉन्फ्रेंस किस शहर में मुनअकिद हुई? ऑप्शन जो आपके पास में है, पहला ऑप्शन है लखनऊ है, दूसरा है कलकत्ता है, तीसरा हैदराबाद है, इसके बाद में दिल्ली है। आप मुझे ये बताएंगे इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। I hope सब लोगों ने इस क्वेश्चन का आंसर कर लिया होगा, यानी इस सवाल का सही जवाब क्या होगा ये आप मुझे बताएंगे। तो मैं आपको बता देता हूं, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका दूसरा, यानी कलकत्ता। नोट कर लीजिएगा, इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा कलकत्ता। अब आप ये मुझे बताएंगे, तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन की दूसरी कुल हिंद कॉन्फ्रेंस कब हुई थी, इसका सन आप मुझे बताएंगे। साथ ही साथ में आप मुझे बताएंगे पहली कुल हिंद कॉन्फ्रेंस कब और कहाँ हुई थी, दोनों चीज़ें आप मुझे बताएंगे। एक तीसरी चीज़ मुझे आप बताएंगे, पहली कुल हिंद कॉन्फ्रेंस की सदारत किसने की थी और साथ ही साथ में दूसरी कुल हिंद कॉन्फ्रेंस की सदारत किसने की थी। तो चलिए मैं आपको बता देता हूं, तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन की दूसरी कुल हिंद कॉन्फ्रेंस कब हुई थी, इसे भी आप नोट कर लीजिएगा। तो ये हुई थी 1938 ईस्वी में। कहाँ पे हुई थी? कलकत्ता में। और इसकी सदारत किसने की थी? मुल्क राज आनंद। नोट कर लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है। अब हम बात कर लेते हैं पहली कुल हिंद कॉन्फ्रेंस कब और कहाँ हुई थी। तो नोट कीजिएगा, 1936 ईस्वी में लखनऊ में हुई थी और इसकी सदारत किसने की थी? मुंशी प्रेमचंद ने की थी। बहुत ही अहम फैक्ट है, जरूर आप ध्यान में रखेंगे। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कौन सा अफसानी मजमुआ राजेंद्र सिंह बेदी का नहीं है? ऑप्शन आपके पास में ग्रहण है, कोख जली है, दो हाथ हैं, दाना और दाम है। अब आप मुझे बताएंगे इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा तीसरा, यानी दो हाथ। तो मुझे आप बताएंगे दो हाथ जो है ये किसका अफसानी मजमुआ है? तो आप नोट कर लीजिएगा, ये इस्मत चुग़ताई का अफसानी मजमुआ है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ज़रूर आप ध्यान में रखेंगे। अब हम सबसे पहले बात कर लेते हैं राजेंद्र सिंह बेदी के बारे में। तो जहां तक सवाल है आपकी पैदाइश का, तो आपकी पैदाइश हुई 1915 ईस्वी में।
और आपका इंतकाल हुआ है उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में। ज़रूर याद रखेंगे। आपके इकलौते नॉवल का नाम क्या है? तो जवाब आपका हो जाएगा एक चादर मैली सी। आपके पहले अफसानी मजमुए का नाम क्या है? तो जो चौथा ऑप्शन है दाना दाम, ये उसका जवाब हो जाएगा। तो आप मुझे बताएंगे इस्मत चुग़ताई की पैदाइश कहाँ हुई है? तो नोट कर लीजिएगा 1915 ईस्वी बदायूं में आपकी पैदाइश हुई है और उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी मुंबई में आपका इंतकाल हुआ है। अब आप सभी से मेरा दो क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन ये है कि इस्मत चुग़ताई के पहले नॉवल का नाम क्या है। दूसरा आप मुझे बताएंगे आपके पहले अफसानी मजमुए का नाम क्या है। तो आपका जो पहला नावल है उसका जवाब हो जाएगा ज़िद्दी, और आपके पहले अफसानी मजमुए का नाम क्या है? कलियां। इसे भी आप नोट कर लेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए सवाल में आपसे पूछा गया रानी केतकी कहानी में केतकी के वालिदैन के अस्मा का कौन सा ज़ुमरा दुरुस्त है। ऑप्शन आपके पास में यहाँ पे चार दिए गए हैं, आपको बताना पहला सही है, दूसरा है, तीसरा है या फिर चौथा है। जल्दी से सारे ऑप्शंस को अच्छे से रीड कर लीजिए, फिर आप मुझे बताएं इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा पहला, यानी राजा जगत प्रकाश और कामलता जो है ये रानी केतकी के वालिदैन का सही ज़ुमरा है। अब आप सभी से मेरा पहला क्वेश्चन है कि रानी केतकी कहानी के मुसन्निफ़ कौन है? तो नोट कर लीजिएगा इंशाअल्लाह खां इंशा, बहुत ही अहम नाम है। ये दास्तान कब लिखी गई है, किसकी फरमाइश पर लिखी गई है, दोनों चीज़ें आप मुझे बताएंगे, जल्दी से बताइए। तो ये दास्तान कब लिखी गई है, नोट कर लीजिएगा 1803 ईस्वी में दास्तान लिखी गई है। किसकी फरमाइश पर? नवाब हुसैन अली खां की फरमाइश पर। याद रखिएगा नवाब हुसैन अली खां की फरमाइश पर यह दास्तान लिखी गई। अब सवाल पैदा होता है कि इंशाअल्लाह खां इंशा की पैदाइश कब और कहाँ हुई है? तो नोट कर लीजिएगा सत्रह सौ बावन ईस्वी मुर्शिदाबाद में आपकी पैदाइश हुई है और 1817 ईस्वी में लखनऊ में आपका इंतकाल हुआ है। आपकी कुछ अहम किताबें जैसे दरियाए लताफ़त हैं, सिल्क गौहर हैं, जो कि एक गैर मनकूत किताब है। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उर्दू तनकीद का हाल मुशायरों जैसा है। मुशायरों में शेरों की शेरियात या आदम शेरियत की बिना पर तारीफ़ या मजम्मत नहीं होती। तारीफ़ और मजम्मत दोनों का सबब गैर मुताल्लिक है। यही हाल तनकीद का भी है। ये बयान किस नाकिद का है? एहतशाम हुसैन का है, कलीमुद्दीन अहमद का है, अब्दुलरहमान बिजनौरी का है, अल्ताफ़ हुसैन हाली का है। जल्दी से आप मुझे बता देंगे सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा दूसरा, यानी कलीमुद्दीन अहमद। कलीमुद्दीन अहमद की पैदाइश कब और कहाँ हुई है, जल्दी से आप मुझे बता देंगे। हम अपनी क्लास में इस चीज़ को कई बार डिस्कस कर चुके हैं।
तो आपका जवाब हो जाएगा 1908 ईस्वी में पटना में आपकी पैदाइश हुई है और उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में पटना ही में आपका इंतकाल हुआ है। आपकी कुछ अहम किताबें जैसे उर्दू शायरी पर एक नज़र, उर्दू तनकीद पर एक नज़र, सुखन हाय गुफ्तनी, फ़न दास्तान गोई, इन्हें आप ज़रूर ध्यान में रखेंगे। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने चहार मकाला का मुसन्निफ़ कौन है? शिबली नुमानी है, निज़ामी उरूज़ी हैं, शम्स कैज़राज़ी हैं, उनसुरुल माली हैं। तो आप मुझे बता दीजिएगा इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा दूसरा, यानी निज़ामी उरूज़ी। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ख्वाजा अहमद अब्बास के अफसानी मजमुआ दिया जले सारी रात में कुल कितने अफसाने शामिल हैं? ऑप्शन आपके पास में आठ हैं, ग्यारह हैं, दस हैं, नौ हैं। तो आप मुझे बता दीजिएगा इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा फोर्थ, यानी इस अफसानी मजमुए में नौ अफसाने शामिल हैं। अब आप ज़रा मुझे बताएंगे ख्वाजा अहमद अब्बास के पहले नावल का नाम क्या है, साथ ही साथ में ख्वाजा अहमद अब्बास के पहले अफसानी मजमुए का नाम क्या है। तीसरी चीज़ मुझे बताएंगे ख्वाजा अहमद अब्बास की पैदाइश कब और कहाँ हुई है, साथ ही साथ में आपका इंतकाल कब और कहाँ हुआ है। ये तीनों ही फैक्ट आप मुझे बताएंगे। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आपके पहले नावल का नाम क्या, इनकलाब। नोट कर लीजिएगा एक एक करके। आपके पहले अफसानी मजमुए का नाम क्या है, एक लड़की, इसे भी आप नोट कर लेंगे। अब हम बात कर लेते हैं कि आपकी पैदाइश कब और कहाँ हुई है। तो आपकी पैदाइश हुई है 1914 ईस्वी में पानीपत में और उन्नीस सौ सत्तासी ईस्वी में पानीपत में ही आपका इंतकाल हुआ है। अब हम बढ़ते हैं इस क्वेश्चन की तरफ। शीशे का घर किसका अफसानी मजमुआ है? ऑप्शन आपके पास में जीलानी बानो हैं, मंटो हैं, कुर्रतुल हैदर हैं, इंतज़ार हुसैन हैं। तो आप मुझे बता दीजिएगा इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। I hope सब लोगों ने आंसर कर लिया होगा। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा तीसरा, यानी कुर्रतुलैन हैदर। कुर्रतुलैन हैदर से रिलेटेड कई चीज़ें आप मुझे बताएंगे, जैसे पहला फैक्ट तो आप मुझे बताएंगे आपकी पैदाइश कब और कहाँ हुई है, साथ ही साथ में आपका इंतकाल कब और कहाँ हुआ है। एक चीज़ और मुझे आप बताइएगा ये कुर्रतुलैन हैदर के कुर्रतुलैन हैदर के पहले नावल का नाम क्या है, साथ ही साथ में कुर्रतुल हैदर के पहले अफसानी मजमुए का नाम क्या है। तो पहले हम बात कर लेते हैं आपकी पैदाइश हुई उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में अलीगढ़ में और 2007 ईस्वी में नोएडा में आपका इंतकाल हुआ है और जामिया मिल्लिया इस्लामिया के कब्रिस्तान में आपकी तदफीन अमल में आई है। जहाँ तक सवाल है आपके पहले नावल का, तो आपके पहले नावल का नाम क्या है? मेरे भी सनम खाने। मेरे भी सनम खाने। सारी चीज़ों को आपको ध्यान से सुनना है, एक एक फैक्ट आपको देखेंगे एग्जाम तक रट जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं आपके पहले अफसानी मजमुए का नाम क्या है, तो आपका जवाब हो जाएगा सितारों से आगे। नोट कर लीजिएगा, सितारों से आगे। आपको सुनना है सिर्फ, सारी चीज़ें आपको देखेंगे याद हो जाएंगी। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
दरियाए लताफ़त किस फ़न की किताब है? ऑप्शन आपके पास में दास्तान है, गज़ल है, कवायद ज़ुबान है, अफसाना है। तो आप मुझे बता दीजिएगा इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा तीसरा, यानी कवायद ज़ुबान। पीछे हमने आपको बताया भी था कि दरियाए लताफ़त किसकी किताब है, इंशाउल्लाह खां इंशा की ये तसनीफ़ है। ज़रूर याद रखिएगा, इंशाउल्लाह खां इंशा की ये तसनीफ़ है, बहुत ही अहम किताब है। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। है चरख जब से अबलक़ अय्याम पर सवार किसका कसीदा है? ऑप्शन आपके पास में मोमिन है, गालिब है, ज़ौक़ है, सौदा है। तो जल्दी से बता दीजिएगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा फोर्थ, यानी मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा। अब आप मुझे बताइएगा मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा की पैदाइश कब और कहाँ हुई है, और साथ ही साथ में ये बताना भी मत भूलिएगा कि आपका इंतकाल और साथ साथ में जाए वफ़ात दोनों चीज़ें आप मेंशन करेंगे। और आपके वालिद का नाम क्या, ये भी आप मुझे बता सकते हैं। तो जहाँ तक सवाल है आपकी पैदाइश का, तो आपकी पैदाइश हुई है, नोट करेंगे सारे फैक्ट, कोई भूलेंगे नहीं, क्योंकि अगर आप भूलेंगे तो चीज़ें आपको मुश्किल हो जाएंगी एग्जाम में याद करना। पैदाइश हुई है 1712 ईस्वी में दिल्ली में, और इंतकाल कब और कहाँ हुआ है 1781 ईस्वी में लखनऊ में। आपके वालिद का नाम क्या है, इसे भी नोट कर लीजिएगा, मोहम्मद शफ़ी, बहुत ही अहम नाम है। अब हम बढ़ते हैं इस क्वेश्चन की तरफ। मुक़द्दमा तारीख़ ज़ुबान उर्दू किसकी किताब है? ऑप्शन आपके पास में एहतशाम हुसैन है, मसूद हुसैन ख़ान है, शम्सुर रहमान फ़ारूक़ी हैं, कलीमुद्दीन अहमद है। तो आप मुझे बता दीजिएगा ये किसकी किताब है। कई बार एग्जाम में किताब पूछी भी जा चुकी है। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा दूसरा, यानी मसूद हुसैन ख़ान। मसूद हुसैन ख़ान बहुत अहम है। आपकी पैदाइश हुई 1919 ईस्वी में फ़र्रुखाबाद में, और 2010 ईस्वी में अलीगढ़ में आपका इंतकाल हुआ। इस बात को ज़रूर ध्यान में रखेंगे। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए आपको यहाँ पे बताना है कौन सा ज़ुमरा दुरुस्त नहीं है, यानी आपको बताना है कि इनमें से कौन सा ऑप्शन है जो उसके सामने मैच करने के लिए दिया गया वो सही नहीं है। जैसे इस्माइल मेरठी के सामने क्या है, खुदा की सनअत है। अकबर इलाहाबादी के सामने बर्क़ कलीसा है, मीरा जी के सामने समुंदर का बुलावा है, अख्तरुल ईमान के सामने चांद तारों को बताना। तो आपको बताना है इनमें से कौन सा ज़ुमरा दुरुस्त नहीं है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर्थ, यानी अख्तरुल ईमान के सामने चांद तारों का बन है। ये उनकी नज़्म नहीं है, बल्कि ये किसकी नज़्म है, इसे भी आप नोट कर लीजिएगा। चलिए आप मुझे बता दीजिए चांद तारों का बन किसकी नज़्म है। बाकी देखिए जो ऑप्शन आपको दिए गए वो सही है। तो चांद तारों का बन किसकी नज़्म है, मखदूम मुहीउद्दीन, नाम नोट कर लीजिएगा, मखदूम मुहीउद्दीन की ये नज़्म है। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कौन सा जुमरा सही है यहाँ पे आपको बताना है। पीछे तक कौन सा जुमरा दुरुस्त नहीं आपको बताना कौन सा जुमरा दुरुस्त है।
देखिए आपके पास में कुर्रतुल हैदर है, रोशनी की रफ्तार है, सुहैल अजीमाबादी, रास्ता बंद है, जिलानी बानो बिजुका, सुरेंद्र प्रकाश अलाव। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा पहला, यानी कुर्रतुल हैदर के सामने दिया गया रोशनी की रफ्तार, जो कि उनका अफसानी मजमुआ है। सुहैल अजीमाबादी का अफसानी मजमुआ कौन सा है? अलाव है। और बिजुका किसका अफसानी मजमुआ, इसे भी नोट कर लीजिएगा, सुरेंद्र प्रकाश का। रास्ता बंद है, ये जीलानी बानो का अफसानी मजमुआ है। ये चारों ही फैक्ट बहुत अहम है। अब हम बढ़ते हैं इस क्वेश्चन की तरफ। मुज्तबा हुसैन के सफ़रनामे के निशानदेही कीजिए। क्या मुसाफिरान लंदन उनका सफ़रनामा है? इब्न बतूता के ताक़ुब में सफ़रनामा रूम व मिस्र शाम है, जापान चलो जापान चलो, कौन सा इसमें सही जवाब हो जाएगा? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर्थ, यानी जापान चलो जापान चलो, ये मुज्तबा हुसैन का सफ़रनामा है। तो दीगर सफ़रनामे किसके, ये आप मुझे बताइएगा। तो मुसाफिरान लंदन जो है ये सर सैयद अहमद खां का सफ़रनामा है। इब्न बतूता के ताक़ुब में इब्न इंशा का सफ़रनामा है। सफ़रनामा रूम व मिस्र शाम या अल्लामा शिबली नौमानी का सफ़रनामा है। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ख्वाब बाकी हैं किसकी खुदनविश सवान हयात है? ऑप्शन आपके पास में आल अहमद सुरूर है, मसूद हुसैन खान है, अख्तरुल ईमान है, जोश मलीहाबादी है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाए जल्दी से आप मुझे बता देंगे। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा पहला, यानी आल अहमद सुरूर की ये खुदनविश सवान हयात ऑटोबायोग्राफी। तो आप ये मुझे बताएंगे मसूद हुसैन खान की खुदनविश सवान हयात का नाम क्या है, अख्तरुल ईमान की खुदनविश सवान हयात का नाम क्या है, जोश मलीहाबादी की खुदनविश सवान हयात का नाम क्या है। तो पहले हम आप नोट कर लीजिएगा, मसूद हुसैन खान की खुदनविश सवान हयात का नाम क्या है, वुरूद मसूद, नोट कर लीजिएगा। अख्तरुल ईमान की खुदनविश सवान हयात का नाम क्या है, इसे भी आप नोट कर लेंगे। इस आबाद खराबे में, क्या नाम बताया हमने, इस आबाद खराबे में, इसे भी नोट कर लेंगे। जोश मलीहाबादी की खुशनवीस सवान हयात का नाम है यादों की बारात, बहुत ही अहम नाम है, ज़रूर याद रखेंगे। अब हम बढ़ते हैं इस क्वेश्चन की तरफ। घर में आना मुर्गियों का किसका इंशाइया है? ऑप्शन आपके पास में पतरस बुखारी है, रशीद अहमद सिद्दीकी हैं, मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी, अहमद जमाल पाशा हैं। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा जल्दी से आप मुझे बता देंगे। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा तीसरा, यानी मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी। मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी की पैदाइश हुई उन्नीस सौ तेईस ईस्वी में राजस्थान के शहर टोंक में और दो हज़ार अठारह ईस्वी में कराची में आपका इंतकाल हुआ है। अब हम बढ़ते हैं इस क्वेश्चन की तरफ, बहुत ही अहम क्वेश्चन है। हिंदुस्तानी लिसानियात का खाका किसकी किताब है? ऑप्शन आपके पास में जमील जालबी हैं, हाफिज़ महमूद शिरानी हैं, सैयद एहतशाम हुसैन हैं, शौकत सब्ज़वारी हैं। तो आप मुझे बताइएगा इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा। इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा तीसरा, यानी सैयद एहतशाम हुसैन। सैयद एहतशाम हुसैन की पैदाइश हुई उन्नीस सौ बारह ईस्वी में आज़मगढ़ में और उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में आज़मगढ़ में आपका इंतकाल हुआ है। वो आप सभी से मेरा एक क्वेश्चन मुझे बताइएगा, सैयद एहतशाम हुसैन के सफ़रनामे का नाम क्या है?
सैयद एहतशाम हुसैन के सफ़रनामे का नाम क्या है? तो नोट कर लीजिएगा, साहिल और समंदर। साहिल और समंदर जो है आपके सफ़रनामे का नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, उर्दू शहपारे किसकी किताब है? ऑप्शन आपके पास में जमील जालबी हैं, मुहिउद्दीन कादरी ज़ोर है, सैयद एहतशाम हुसैन है, शौकत सब्ज़वारी हैं। तो इस क्वेश्चन का जवाब क्या होगा जल्दी से आप मुझे बता दीजिएगा। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा दूसरा, यानी मुहिउद्दीन कादरी ज़ोर। मुहिउद्दीन कादरी ज़ोर बहुत ही अहम नाम है। आपकी जाय वफ़ात एग्ज़ाम में पूछी जा चुकी है, तो आप मुझे बता दीजिएगा आपकी जाय वफ़ात क्या है सबसे पहले। तब तक मैं आपको बता देता हूँ आपकी जाय पैदाइश और किस सन में आपकी पैदाइश हुई है, नोट कर लीजिएगा। मुहिउद्दीन कादरी ज़ोर की पैदाइश हुई है 1905 ईस्वी में हैदराबाद में, और इसे भी नोट कर लीजिएगा उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में आपका इंतकाल हुआ है। और कहाँ हुआ है मैं आपको बता देता हूँ। तो आपका इंतकाल हुआ है श्रीनगर कश्मीर में, नोट कर लीजिएगा श्रीनगर कश्मीर। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। रूह अफ़ज़ा किस मसनवी का किरदार है? ऑप्शन आपके पास में गुलजार नसीम है, सहरुल बयान है, गुलशन इश्क है, कुतुब मुश्तरी है। तो जल्दी से आप मुझे बता दीजिएगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा। तो मैं आपको बता देता हूँ इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा पहला, यानी गुलजार नसीम। गुलजार नसीम मसनवी कब लिखी गई है? अठारह सौ अड़तीस उनतालीस में, और इसकी इशाअत कब अमल में आई है? अठारह सौ चौवालीस ईस्वी में पहली बार इसकी इशाअत हुई है, ये भी ध्यान रखेंगे। गुलजार नसीम किसकी मसनवी है? पंडित दयाशंकर नसीम की, सहरुल बयान मीर हसन की, गुलशन इश्क नुसरती की, कुतुब मुश्तरी मुल्ला वजही की। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। गज़लिस्तान किसका शेरी मजमुआ है? बहुत ही अहम क्वेश्चन। फिराक गोरखपुरी का है, मोमिन का है, शाद अजीमाबादी का, फैज़ अहमद फैज़ का है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा जल्दी से आप मुझे बता दीजिएगा। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा पहला, यानी फिराक गोरखपुरी। अब आप मुझे बताएंगे कुछ क्वेश्चंस के जवाब। जैसे पहला क्वेश्चन तो आप मुझे यही बताइएगा, फिराक गोरखपुरी की पैदाइश कब और कहाँ हुई है, साथ ही साथ में आपके रुबाइयात के मजमुए का नाम क्या है, और एक क्वेश्चन और आप मुझे बताएंगे आपको किस शेरी मजमुए के लिए ज्ञानपीठ इनाम मिला है और साथ ही साथ में कब मिला है, ये भी चीज़ें आप मेंशन करेंगे। तो पहले मैं आपको बताता हूँ, आपकी पैदाइश हुई है अठारह सौ छियानवे ईस्वी में गोरखपुर में और उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में दिल्ली में आपका इंतकाल हुआ है। अब आप नोट कर लीजिएगा आपके रुबाइयात के मजमुए का नाम क्या है, तो इसे भी नोट कर लेंगे रूप। किस मजमुए के लिए आपको ज्ञानपीठ इनाम मिला है, तो उसका नाम क्या है? गुले नगमा।
गुले नगमा, इस बात को ध्यान में रखेंगे। कब मिला है? 1969 में। याद रखेंगे उर्दू में सबसे पहला ज्ञानपीठ इनाम किसे मिला है? तो जवाब का होगा फिराक गोरखपुरी। तो आज की क्लास में हमने जितने भी क्वेश्चन डिस्कस किए हैं, मैं उम्मीद करता हूं ये सभी आपके एग्जाम में बहुत ही हेल्प करेंगे, क्योंकि ये सभी क्वेश्चन कहीं ना कहीं एग्जाम में कई बार रिपीट होते रहते हैं। सारे फैक्ट इंपॉर्टेंट जरूर ध्यान में रखेंगे। तो आज की क्लास में बस इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगली क्लास में। तब तक के लिए खुदा हाफिज। इन सभी क्वेश्चंस को जरूर याद में रखेंगे।